Drishti IAS के today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न से, जिसमें हमने आपसे पूछा था, हाल ही में उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण यानी A I S H E Ayushi report किस मंत्रालय या संस्थान द्वारा जारी की गई है? आपके ऑप्शन थे option A NITI Aayog, option B शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन सी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग या फिर ऑप्शन डी प्रथम फाउंडेशन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी शिक्षा मंत्रालय। हाल ही में उच्च शिक्षा पर अखिल भारतीय सर्वेक्षण यानी आयुषी रिपोर्ट जारी की गई। इसे केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी किया गया, इसलिए विकल्प बी सही है। इसमें देश भर के उच्च शिक्षण संस्थानों का डेटा शामिल है। यह छात्रों के नामांकन, शिक्षकों के डेटा, अवसंरचनात्मक और वित्तीय जानकारी जैसे विभिन्न मापदंडों पर विस्तृत जानकारी एकत्र करती है। इस रिपोर्ट के अनुसार उच्च शिक्षा में कुल नामांकन 2019-20 में 38.5 मिलियन से बढ़कर 2020-21 में लगभग 41.4 मिलियन हो गया। वहीं महिला नामांकन 2019-20 में 18.8 मिलियन से बढ़कर 2020-21 में 20.1 मिलियन हो गया। पहला आयुषी सर्वेक्षण वर्ष 2011 में आयोजित किया गया था। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी यानी शिक्षा मंत्रालय। चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की। तो आज के एपिसोड का पहला प्रश्न है, हर घर ध्यान अभियान किस मंत्रालय से संबंधित है? आपके ऑप्शन है पर्यटन मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय या फिर युवा मामले और खेल मंत्रालय। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी संस्कृति मंत्रालय। हाल ही में पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्रालय ने अपने अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए हर घर ध्यान अभियान के तहत ध्यान और मानसिक स्वास्थ्य पर एक सत्र आयोजित किया है। संस्कृति मंत्रालय ने युवाओं को मानसिक स्वास्थ्य शिक्षा में शामिल करने और उनके बेहतर स्वास्थ्य के लिए हर घर ध्यान अभियान शुरू किया है, इसलिए विकल्प बी सही है। संस्कृति मंत्रालय ने इसके लिए आज़ादी के अमृत महोत्सव के तत्वावधान में आर्ट ऑफ लिविंग के साथ भागीदारी की है। 26 अक्टूबर 2022 को श्री श्री रविशंकर ने बेंगलुरु में आर्ट ऑफ लिविंग के वैश्विक मुख्यालय में हर घर ध्यान अभियान का अनावरण किया था। यह अभियान इस वर्ष के स्वतंत्रता दिवस तक चलेगा। हर घर ध्यान एक स्वस्थ जीवन शैली हेतु नियमित ध्यान करने के लिए प्रोत्साहित कर रहा है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी संस्कृति मंत्रालय।
अगला प्रश्न है, कुष्ठ रोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये वायरस के कारण होने वाला एक रोग है। कथन दो है, यह लाइलाज बीमारी है। उपयुक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही नहीं है या फिर है, आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों और न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए एक्सप्लेनेशन आगे की बात को समझते हैं। हाल ही में विश्व कुष्ठ रोग दिवस यानी World Leprosy Day मनाया गया। हर साल जनवरी के आखिरी रविवार को विश्व कुष्ठ रोग दिवस मनाया जाता है। कुष्ठ रोग एक संक्रामक रोग है जो एक प्रकार के बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम लेप्री के कारण होता है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। ये रोग मुख्य रूप से त्वचा और नसों को प्रभावित करता है। यह एक उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग यानी एनटीडी है जो अभी भी 120 से अधिक देशों में होता है। अनुपचारित छोड़ दिए जाने पर यह रोग दिव्यांगता का कारण बन सकता है। इसके बैक्टीरिया रोगी के निकट और लगातार संपर्क के दौरान नाक और मुंह से बूंदों के जरिए फैल सकते हैं। मल्टी ड्रग थेरेपी यानी एमडीटी से कुष्ठ रोग ठीक हो सकता है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी यानी एक और दो दोनों ही कथन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, इसे उन्नीस सौ तिरासी में भारत का पंद्रहवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। यह भारतीय उपमहाद्वीप और इंडो चाइना जैव भौगोलिक क्षेत्र के जंक्शन पर स्थित है। यह भारत का सबसे पूर्वी टाइगर रिजर्व है। इसका नाम है, आपके ऑप्शन है Kaziranga tiger reserve, Satkosia tiger reserve, Buxa tiger reserve या फिर नामदफा टाइगर रिजर्व। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, नामदफा टाइगर रिजर्व। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाल ही में नामदफा राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व में पहली बार नोबल हेलन तितली को देखा गया। आपको बता दें कि नामदफा टाइगर रिजर्व को उन्नीस सौ तिरासी में भारत का पंद्रहवां टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। यह अरुणाचल प्रदेश के चांगलोंग में स्थित है। नामदफा वास्तव में एक नदी का नाम है जो दफा बम से निकलती है। यहाँ दफा पहाड़ी का नाम है, जबकि बम का अर्थ है पहाड़ी की चोटी। यह नदी राष्ट्रीय उद्यान के ठीक उत्तर दक्षिण दिशा में बहती है, इसलिए नामदफा नाम दिया गया है। नामदफा भारत का सबसे पूर्वी टाइगर रिजर्व है। जैव भौगोलिक रूप से यह पूर्वी हिमालय जैव भौगोलिक प्रांत के भीतर आता है। यह भारतीय उपमहाद्वीप और इंडो चाइना जैव भौगोलिक क्षेत्र के जंक्शन पर स्थित है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, नामदफा टाइगर रिजर्व। अगला प्रश्न है, चेक गणराज्य की सीमा निम्नलिखित में से किस देश से नहीं लगती है? आपके ऑप्शन है जर्मनी, बेल्जियम, ऑस्ट्रिया या फिर पोलैंड। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, बेल्जियम। हाल ही में सेवानिवृत्त जनरल और नाटो के पूर्व वरिष्ठ कमांडर पेट्र पॉवेल चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति बने हैं। गौरतलब है कि चेक गणराज्य मध्य यूरोप में स्थित एक स्थलरुद्ध यानी लैंडलॉक्ड देश है। इसकी राजधानी प्राग है जो वल्तावा नदी पर स्थित है। इसकी सीमा उत्तर एवं उत्तर पूर्व में पोलैंड, पूर्व में स्लोवाकिया, दक्षिण में ऑस्ट्रिया और पश्चिम एवं उत्तर पश्चिम में जर्मनी से लगती है, जबकि इसकी सीमा बेल्जियम से नहीं लगती है, इसलिए विकल्प बी सही है। इसकी आधिकारिक भाषा का नाम चेक और मुद्रा का नाम चेक कोरोना है।
2016 में इसने अपने लिए चेक गणराज्य के संक्षिप्त और अनौपचारिक नाम के रूप में चेकिया नाम को अपनाया। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, बेल्जियम। अगला प्रश्न है, एटिकोप्पका खिलौने किस राज्य से संबंधित हैं? आपके ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक या फिर तमिलनाडु। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, आंध्र प्रदेश। हाल ही में एटिकोप्पका खिलौना कलाकार सीवी राजू को पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित करने के लिए चुना गया है। एटिकोप्पका खिलौने आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम जिले में वराह नदी के तट पर स्थित एटिकोप्पका गांव के कारीगरों द्वारा बनाए जाते हैं, इसलिए विकल्प ए सही है। ये खिलौने लकड़ी से बने होते हैं और लाह, छाल, जड़ तथा पत्तियों से प्राप्त प्राकृतिक रंगों से रंगे जाते हैं। खिलौने बनाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली लकड़ी नरम होती है। लाख के लेप के कारण खिलौनों को लाख के खिलौने भी कहा जाता है। इस खिलौना बनाने की कला को टर्न्ड वुड लैकर क्राफ्ट के रूप में भी जाना जाता है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, आंध्र प्रदेश। अगला प्रश्न है, Atal Pension Yojna के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, इसे 9 मई 2022 को लॉन्च किया गया था। कथन दो है, यह योजना मुख्य रूप से असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों पर केंद्रित है। उपरोक्त में से कौन सा ऐसे कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, और न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, यानी केवल दो कथन ही सही है। चलिए आगे की बात को इस प्रश्न से समझते हैं। हाल ही में Atal Pension Yojna ने पांच करोड़ नामांकन का आंकड़ा पार कर लिया है। Atal Pension Yojna भारत सरकार की प्रमुख सामाजिक सुरक्षा योजना है। इसे 9 मई 2015 को लॉन्च किया गया था, इसलिए कथन एक सही नहीं है। इसका उद्देश्य सभी नागरिकों, विशेष रूप से असंगठित क्षेत्रों में काम करने वाले लोगों को वृद्धावस्था आय सुरक्षा प्रदान करना है, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प बी सही है। इस योजना के तहत 60 वर्ष की आयु में सब्सक्राइबर के योगदान के आधार पर 1000 से 5000 रुपए प्रति माह तक की न्यूनतम पेंशन की गारंटी दी जाएगी। भारत का कोई भी नागरिक इस योजना में शामिल हो सकता है, हालांकि उसकी उम्र 18 से 40 साल के बीच होनी चाहिए। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, यानी केवल दो कथन ही सही है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। World Economic Outlook किसके द्वारा जारी किया जाता है? आपके ऑप्शन है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, विश्व बैंक, विश्व व्यापार संगठन या फिर संयुक्त राष्ट्र संघ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ ने World Economic Outlook पर अपना अपडेट जारी किया, इसलिए विकल्प ए सही है। इसमें कहा गया है कि लचीली घरेलू मांग के कारण 2024 में 6.8 प्रतिशत तक पहुंचने से पहले 2023 में भारत 6.1 प्रतिशत की दर से बढ़ेगा। आईएमएफ के मुताबिक भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था है।
आपको बता दें कि आईएमएफ की स्थापना वर्ष 1944 में 1930 की महामंदी के बाद हुई थी। इसके दिन प्रतिदिन के कार्य की देखरेख इसके 24 सदस्यीय कार्यकारी बोर्ड के द्वारा की जाती है। इसके संसाधन मुख्य रूप से उस राशि पर निर्भर हैं जो किसी देश के सदस्य बनने पर पूंजी सदस्यता यानी कोटा के रूप में से प्राप्त होती है। इसके प्रत्येक सदस्य को एक कोटा सौंपा गया है जो मोटे तौर पर विश्व अर्थव्यवस्था में इसकी सापेक्ष स्थिति पर आधारित है। वित्तीय कठिनाई की स्थिति में इसके सदस्य देश इस पूल से उधार ले सकते हैं। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष। अगला प्रश्न है, centre for development of advance computing यानी सीडैक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय का प्रमुख अनुसंधान एवं विकास संगठन है। कथन दो है, इसे वर्ष 2008 में स्थापित किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा सही कथन सही नहीं है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों और न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों ही कथन सही नहीं है। चलिए एक्सप्लेनेशन से बात को समझते हैं। हाल ही में centre for development of advance computing यानी सीडेक के द्वारा क्वांटम कंप्यूटिंग इकोसिस्टम पर दो दिवसीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया। इस संगोष्ठी का उद्देश्य क्वांटम कंप्यूटिंग में भारत की क्षमताओं को उजागर करना था। सीडैक इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी मैटी का प्रमुख रिसर्च एंड डेवलपमेंट संगठन है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। उन्नीस सौ अट्ठासी में इसकी स्थापना यूएसए द्वारा सुपर कंप्यूटरों के आयात से इनकार के बाद भारत में सुपर कंप्यूटरों का निर्माण करने के लिए की गई थी, इसलिए कथन दो सही नहीं है। अपनी स्थापना के बाद से यह सुपर कंप्यूटर की कई पीढ़ियों के निर्माण का कार्य कर रहा है। इस प्रकार विकल्प सी सही है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ विकल्प सी यानी एक और दो दोनों ही कथन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य से संबंधित है? आपके ऑप्शन है त्रिपुरा, असम, अरुणाचल प्रदेश या फिर सिक्किम। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी, असम। असम गुवाहाटी में भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली सतत वित्तीय कार्य समूह यानी एस एफ डब्ल्यू जी बैठक की मेजबानी करने जा रहा है। इसकी theme one earth one family one future और आदर्श वाक्य वसुधैव कुटुंबकम है। इस बैठक में जी ट्वेंटी के सदस्य देशों, अतिथि देशों और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के तिरानवे प्रतिनिधि भाग लेंगे। असम सरकार ने राज्य में विदेशी प्रतिनिधियों के स्वागत के लिए अपनी तैयारी पूरी कर ली है। इसमें काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य, गौरभंगा आरक्षित वन आदि जैसे महत्वपूर्ण स्थानों पर प्रतिनिधियों के भ्रमण की व्यवस्था शामिल है। पोबितोरा वन्यजीव अभ्यारण्य असम के मोरीगांव जिले में ब्रह्मपुत्र के दक्षिणी तट पर स्थित एक वन्यजीव अभ्यारण्य है, इसलिए विकल्प बी सही है। वर्ष 1971 में इसे आरक्षित वन और उन्नीस सौ सत्तासी में वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित किया गया। यह मुख्य रूप से एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी यानी कि असम।
चलिए अब हम पहुंच गए हैं एपिसोड के अंतिम प्रश्न पर। तो आखिरी प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र महासभा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, ये संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से एक है। कथन दो है, इसके पास निर्णय लेने की कोई शक्ति नहीं है। उपयुक्त में से कौन सा या से कथन सही है या फिर है? आपके ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों और न तो एक न ही दो। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, यानी केवल एक कथन सही है। चलिए एक्सप्लेनेशन आई की बात को समझते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार लाने की आवश्यकता पर बल दिया है। आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूएनजीए संयुक्त राष्ट्र का मुख्य नीति निर्माण अंग है। ये संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में से एक है, इसलिए कथन एक सही है। आपको बता दें कि इन छह अंगों में से पांच न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में स्थित हैं, जबकि छठा यानी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय नीदरलैंड के हेग में स्थित है। गौरतलब है कि संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंगों में शामिल है महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद, ट्रस्टीशिप परिषद और सचिवालय और अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। यूएनजीए संयुक्त राष्ट्र के लिए महत्वपूर्ण निर्णय भी लेता है, जिनमें शामिल हैं सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासचिव की नियुक्ति, सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का चुनाव और संयुक्त राष्ट्र के बजट को मंजूरी। इसलिए कथन दो सही नहीं है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, यानी केवल एक कथन सही है। चलिए अब वक्त हो चला है आज के एपिसोड के अभ्यास प्रश्न को नोट करने का। तो अभ्यास प्रश्न नोट कर लीजिए। निम्नलिखित में से कौन भारत का आर्थिक सर्वेक्षण तैयार करने के लिए जिम्मेदार है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए राजस्व विभाग, ऑप्शन बी वित्त विभाग, ऑप्शन सी आर्थिक मामलों का विभाग या फिर ऑप्शन डी व्यय विभाग। तो व्यूअर्स, इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना न भूलें। जल्द ही मिलते हैं नए एपिसोड में नए नए सवालों और उनके नए नए जवाबों और जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।